दोस्तो एक बार फिर से स्वागते आपका मेरे स्यूडिव चैनल में हलो दोस्तो आज हम बताने वाले हैं कि कैसे आप अपनी टीम से आसानी से 100 PV और 60 PV कंसिटेंसी करवा पाओगे और आपकी टीम वाले इसको जरूर करेंगे क्योंकि नेटवक मार्किडिंग में टर्णवर पर पेशा आता है किसे को जौइन करने पर थोड़ी ना पेशा आता है और टर्णवर कब होगा जब आपकी टीम के लोग पर्ट। परचेस करेंगे और सबसे बड़ी प्रोब्लम तो यहीं आती है कि लोग प्रोड़क्ट नहीं खरीदते तो आज हम उसके उपर ही बात करेंगे तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले हम बता दे अगर आप काम्याब होना चाते हूँ तो एक काम जरूर करिएगा वो ही कंसिस्टेंसी तो आपको कंसिस्टेंसी करनी है और अपनी टीम से करवानी है क्योंकि यही एक जर्या है जिससे आप जल्दी से काम्याब हो जकते हैं आप बोलोगे कि लोग कंसिस्टेंसी ही तो नहीं कर रहे सामानी ही तो नहीं खरीद रहे तो हम क्या करें तो उसके लिए आज हम आपको कुछ खाज चीज़ बताएंगे उसके पहले जान लेते हैं 100 PV और 60 PV कंसिस्टेंसी के बारे में 100 PV कंसिस्टेंसी कब होती है जब हम 3,000 से लेके 3,000 रुपे के प्रोड़क्त खरीते हैं तब हमारी कंसिस्टेंसी लगती तो उसको करने में में क्या फायदा होगा मान लिज़े आपने कंसिस्टेंसी स्टार्ट करिए तो लगबख 3,000 रुपे के सामान लेते हैं तो आपकी बच्चत हो जाएगी 10-20% के हिसाब से 700 रुपीज उसके अलावा आपको केजबेक मिलेगा 5-11% के हिसाब से 90 रुपीज इसके साथ 10% एडिशनल प्रोड़क्त फ्री मिलेंगे तो लगबख 300 रुपीज तो फ्र्ष्ट मन्द आपकी जो बच्चत होगी वो होगी 1090 रुपीज यही चीज अगर हम सेकेट मंद करें तो आप अगेन 3500 रुपे का साथ 100 रुपे की बच्चत होँचिए 90 रुपे केज बेगाते हैं तिन्सो रूपे के प्रॉडॉक्त फ्रीम् или मिलते हैं। है 109 मंत भी हम यही चीज करते हैं। जब हम चार मैने यही चीज करते तो पांचों मेने हमें क्या मिलता है कंपणी नहीं पर पांचों मेने आपको लगबग 25 रुपए के प्रोडक्ट फ्री में देती है तो हमारा खर्चा कितने को हुआ था हमारा खर्चा हुआ था 12000 से लेके 14000 और हमें रिटर्न में मतलब कि हमारी बज़त किती होगी आपकी ब लोंग तर्म काम करना सोट तर्म नहीं वेश्टीज का प्लान लोंग टर्म में ना कि सब्टम में अगर कोई 100 पीवी नहीं कर पाया तो उसके लिए कंप्णी ने दूसरा ओफर लॉंच किया है दूसरी कंसिटेंसी स्टार्ट करिए वह ए 60 पीवी की अब 60 पीवी कंसिटें क्योंकि 10% additional discount मिलता है तो आपकी बचत हो जाएगी फर्स्ट मत 534 रुपीज सेक्ड मन्त आप वापिस से लगबग 2100 का प्रोडक्स खरीते हैं 10-20% के हिसाब से 300 की सेविंग हो जाएगी 5-11% के हिसाब से केजबेक 54 रुपीज आपके बेंग अकाउंट में आ जाएगा और 180 रुपीज फ्री प्रोडक्स मिल जाएगे तो सेक्ड में 534 रुपीज की बच्चत होगी ऐसे अगर हम कंटिन्यूसली चार महीने तक करते हैं तो 5 महीने कंप्रीया में 1250 रुपए के प्रोडक्स फ्री में देती हैं तो वहापर 100 प्रोडक्स में क्या किया था हमने चार मह पर 60 प्रोडक्स में यह जो आपको प्रोडक्स मिलेगा 1250 रुपए इसमें कंपनी सिलेक्टेट प्रोडक्स देती है ठीक है तो वह आपको लेनी पड़ती है तो नहीं पर हमने हमारी जो खर्चा था वह लगबख 7200 लेकर 8400 रुपए था और हमारी बचत किती हो गई 3386 और आपका सबसे बड़ा सवाल होता है कि लोग 60 PV ही तो नहीं कर रहें लोग समाने ही तो नहीं खरिद रहें तो उसी के बारे में आज हम जानकरें देने वाले हैं तो एक एग्जम्पल से जानते हैं आपने अपने एक दोस्त की मदद करी उसको प्लान बताया और 100 PV से उसक किया पर उसने कंडिसन रखी कि मैं हर महीने सिर्फ 1000 रुपय का समान खरी सकता हूं इससे ज्यादा नहीं तो आपने ठीक है कोई दिक्कत नहीं है उसको 30 PV से जोइनिंग करवाया और उसने भी बिजनेस को सिखना चालू किया अब उसने क्या किया उसने भी अपने दोस्त को वेस्टिस के बारें बताया तो उसका दोस्त भी आता है और बिजनेस को बेल्ड करने के लिए तैयार हो जाता है तो वह भी बोलता है कि मैं भी हर महीने सिर्फ 1000 रुपय का समान करे दूंगा क्योंकि हर महीने मेरी सिर्फ 1000 रुपय की सेविंग हो पाती है और आप बोलोगे हमने इसलिए तो वेस्टिस को जोइन किया है ताकि जिनकी पर पेसा पेसा ना करना पड़े और यह जो नया बंदा आया है यह भी यही बोलता है कि मैं भी 1000 रुपय के समान करे दूंगा तो अब आप क्या करोगे क्योंकि अगर वह 1000 रुपय के समान करेते हैं तो कंसिटेंस से तो लगनी नहीं है तो इस समय आप क्या करोगे चलो हम बता देते हैं कि आपको करना क्या है अगर तीन लोगे और 1000 रुपय के वह सामान ले रहे हैं तो 3000 रुपय का समान हर महीने खरीदा जा रहा है तो क्यों ना इन तीनों लोगों को मिला कर एक कंसिटेंसी पूरी करव मिलेगा और उसको हम इन तीनों लोगों में डिवाइड करें तो हल इंसान को पांचों मेहीने लगबख 833 रुपय का फ्रॉक्त फ्रीम मिल जाएगा तो ऐसे हम अपनी टीम से एक प्रांसिटेंसी करवा सकते हैं अभी तक कंसिटेंसी का मतलब क्या हुआ हम सोचते कंसिटे से करवा सकते हो और जो भी फाइदा होता है उसको उनके रेसों के हिजाब से आप डिवाइड कर सकते हो तो अब कोश्यन उड़ता है कि कंसिटेंसी तो करवा नहीं है पर किस से करवाएं ताकि सबको फायदा हो तो दोस्तों आपको कंसिटेंसी उस इंसान से करवानी है जो प्लान है अगर आप या आपकी टीम में कोई भी प्रोड़क्ट खरिदता है तो आपके अपलाइन के पीवी जरूर बढ़ते हैं तो दोस्तों है ना सिंपल तरीका तो इस प्लान से अब सारे लोगों को फाइदा होने वाला है और इसको करकर हर एक इंसान को लगबक 800 रुप करके भी आप अपना बिजनेस बिल्ड कर सकते हो और फिर प्रोफिट होने पर आपके लोग भी इसी काम को डुप्लिकेट करने लग जाएंगे और आज की बाद जो कंसिटेंसी की प्रोब्लम है उसका सोलीशन इस वीडियो में है तो इस वीडियो के बाद कोई भी नहीं ब इसके बारे में पता चले और कमेंट करके जुरू बताएं ये प्लान आपकी लिए कितना लाव करिये इससे आपको क्या फाइदा हुआ थैंक यू वेसी वेल्थ जै हिंद जै वारत अगर आप हमारे चैनल पर नाए हो इस चैनल को जरू सब्स्राइब कर लें क्योंकि हम वेस्टी से रिलेटेर वीडियो रेगुलर अप्लोड करते हैं